हे गाइस, मैं सुमित एक फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका hotel management helper YouTube channel पे। गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RANK Vs COLLEGE के बारे में। काफी सारे स्टूडेंट, जितने भी आप NCHMCT JEE के एस्पिरेंट्स हो, जिन्होंने भी अभी एग्जाम दिया है, उन सभी के माइंड में ये जानने के बहुत ज्यादा अभी इच्छा है कि RANK Vs COLLEGE, कितने RANK पे कौन सा कॉलेज मिलेगा। इससे पहले मैंने एक वीडियो बना दिया है Marks vs Rank का, मतलब अगर आप, क्योंकि आप सभी को पता है कि मैंने 170 सही किया, मैंने 130 सही करे हैं, मैंने 110 सही करे हैं, मैंने, मैंने 150 सही करे हैं, तो इतने मार्क्स पे कितना RANK मेरा हो सकता है, उसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया है। उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और साथ ही साथ यहाँ ऊपर आई बटन में देता हूं, तो आप यहाँ से देख सकते हो। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RANK Vs COLLEGE, मतलब कि कितने RANK पे कौन सा कॉलेज आपको मिल सकता है। Friends, opening rank and closing rank with category wise देखने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने एनसीएचएम काउंसलिंग के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करते हो, हमारे सामने इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है।
फ्रेंड्स, आप अभी यहाँ पे ध्यान से देख लो कि ये NCHM counselling 2021 का वेबसाइट है। ये पुराना वाला ही वेबसाइट है, अभी तक नया जो पोर्टल है 2022 का वो अभी तक ओपन नहीं किया गया है। नई वाली रैंकिंग अभी तक आउट नहीं की गई है, इसलिए मैं आपको पुराने वाले वेबसाइट से ही समझा रहा हूँ। गाइज, यहाँ NCHM counselling 2021 के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाने के बाद आपने यहाँ सिंपली ई सर्विसेज में आना है। ई सर्विसेज में नीचे ORCR पे आप जैसे ही क्लिक करते हो, आपके सामने में इस तरीके से एक इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा। अब यहाँ पे आप नीचे देख लोगे BSc HHA round 1, 2 and 3 ORCR 2021 लिखा हुआ है। इस पे हम लोगों ने सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो, आपके सामने में इस तरीके का एक इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। ये है NCHM counselling 2021 का ORCR वाला पोर्टल। यहाँ से हम लोगों को पता लग जाएगा कि आ, कौन से राउंड में किस तरीके से कितना RANK गया है, वो सब कुछ हम लोग यहाँ से देख सकते हैं। गाइज, अब आपको बता दें, सबसे पहले जिन लोगों को नहीं पता है कि एनसीएचएम काउंसलिंग का जो काउंसलिंग पूरा प्रोसेस होता है वो टोटल 3 राउंड में होता है। First round, second round and third round, जिसको हम लोग फाइनल राउंड स्पोर्ट राउंड भी बोलते हैं। थर्ड राउंड को ही स्पोर्ट राउंड भी बोला जाता है। देखो, इससे पहले कोविड के टाइम पे जो है वो 2 राउंड में कर दिया गया था। 2020 का जो काउंसलिंग हुआ था वो दो राउंड में ही निपटा दिया गया था। फर्स्ट एंड सेकंड राउंड को ही फाइनल राउंड कर दिया गया था। लेकिन फिर से 2021 में जो है वो टोटल 3 राउंड में काउंसलिंग हुआ था, first round, second round and third round, जिसको स्पोर्ट राउंड हम लोग बोलते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग NCHM counselling 2021 के तीनों राउंड के ORCR के बारे में जानेंगे और हो सकता है कि अभी जो NCHM counselling 2022 है इसमें भी टोटल 3 राउंड में आपका काउंसलिंग का जो प्रोसेस है वो हो, क्योंकि वो 2 राउंड में इसलिए किया गया था 2020 में क्योंकि सेशन जो है वो बहुत ज़्यादा लेट हो गया था और अभी ठीक ठाक सा चल रहा है, तो उम्मीद है कि तीन राउंड में ही आपका जो काउंसलिंग प्रोसेस है वो होगा। तो आगे अब स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है सेलेक्ट राउंड नंबर। तो राउंड नंबर में यहाँ पे हम लोग सबसे पहले सेलेक्ट करते हैं राउंड वन। सेलेक्ट इंस्टीट्यूट में तो यहाँ पे आप किसी एक स्पेसिफिक, किसी एक इंडिविजुअल कॉलेज को भी सेलेक्ट कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे ऑल करूँगा आप लोगों को समझाने के लिए। और नीचे में सेलेक्ट प्रोग्राम है तो यहाँ पे ऑल है, या फिर नीचे में BSc in Hotel Management है, तो इस पे हम लोगों ने बीएससी इन Hotel Management पे क्लिक करके सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट करते हो आपके सामने में इस तरीके से पूरा जो ओपनिंग रैंक और एंड क्लोजिंग रैंक है राउंड वन का वो ओपन होकर के आ जाता है। देखो यहाँ से आपको ना पूरा एक आइडिया लग जाने वाला है कि आपका कितना रैंक होगा तो आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है, ताकि जब आप काउंसलिंग के प्रोसेस में चॉइस फिलिंग करोगे तो चॉइस फिल करने में ईजी हो जाएगा आपको। आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपका अगर एक हज़ार रैंक आया है या फिर अगर आपका एक सौ रैंक आया है, रैंक फोर हंड्रेड आया है, तो आप अपने फोर हंड्रेड रैंक के अकॉर्डिंगली कौन-कौन से कॉलेजेस को अपने चॉइस फिलिंग में डाल सकते हो। तो यहाँ से आपको ये आइडिया लग जाने वाला है। तो अब इस लिस्ट में सबसे पहले मैं आपको बताऊँ, देखो कुछ स्टूडेंट समझ भी गए होंगे, लेकिन जिनको नहीं पता उनको मैं पूरी डिटेल से क्लियर तरीके से बता दूँ, क्योंकि एक एक स्टूडेंट का कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है काउंसलिंग प्रोसेस के लिए। तो यहाँ देखो ओपन कैटेगरी का मतलब होता है ये जितने भी है ना, ये देखो ओपन है, ओपन पीडब्ल्यूडी है, ईडब्ल्यूएस है, ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी है, ओबीसी है, ये सभी कैटेगरीज हैं। तो यहाँ पे ओपन का मतलब हो जाता है जनरल कैटेगरी। ओपन में जितने भी जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं वो सभी आ जाते हैं। ओपन पीडब्ल्यूडी में मीन्स जनरल कैटेगरी से जो भी पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के साथ आते हैं वो सभी स्टूडेंट्स इसमें आ जाएंगे। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वाले स्टूडेंट के लिए अलग से यहाँ पे बना हुआ है ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी, यानी कि ईडब्ल्यूएस पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के साथ जो भी स्टूडेंट्स आते हैं उनका यहाँ पे डिटेल्स रहेगा। ओबीसी एनसीएल यानी कि ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर वालों के लिए यहाँ पे दिया गया है। ओबीसी एनसीएल पीडब्ल्यूडी के लिए यहाँ पे है। एससी के लिए यहाँ पे schedule caste and schedule caste PWD वाले का भी यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। शेड्यूल ट्राइब्स एसटी कैटेगरी का भी यहाँ पे ऑप्शन है, एसटी पीडब्ल्यूडी है। एंड फाइनली यहाँ पे केएम है, कश्मीरी माइग्रेंट्स। ये हो गया कैटेगरी। अब देखते हैं यहाँ पे ओआर और सीआर का मतलब भी हम लोग अच्छे तरीके से समझ लेते हैं। ओआर का मतलब होता है जहाँ से रैंकिंग स्टार्ट होती है, सीआर का मतलब होता है क्लोजिंग रैंक, जहाँ पे आपकी जो रैंकिंग है वो ख़त्म होती है। जैसे एक यहाँ पे एग्जांपल हम लोग लेकर के चलते हैं आईएचएम बेंगलुरु का। यहाँ पे देख लो आईएचएम बेंगलुरु में जो ओपनिंग रैंक गई है जनरल कैटेगरी की राउंड वन में एनसीएचएम काउंसलिंग 2021 के राउंड वन में जो इसकी रैंकिंग गई है, ओपनिंग रैंक है 89 एंड जो इसकी क्लोजिंग रैंक है वो है 892। सेम इसी तरीके से आप बाकी सारे इंस्टीट्यूट का देख सकते हो कौन से आईएचएम का आ, कितने रैंक पे ओपन हुआ था और कितने रैंक पे क्लोज गया था। बाकी सारा लिस्ट नीचे में दिया गया, जो भी एनसीएचएम से एफिलिएटेड इंस्टीट्यूट्स हैं, स्टेट आईएचएम है, सेंट्रल आईएचएम है, पीएसयू है या जो भी प्राइवेट आईएचएम्स है, उन सभी का लिस्ट इसमें मेंशन है, आप सभी को कैटेगरी वाइज देख सकते हो। अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, देखो ये जो इसमें दिया गया है ना ओपन रैंक क्लोज रैंक, ये ज़रूरी नहीं है कि आपके N C H M counselling 2022 में भी सेम ही रहेगा। ये डिफरेंट हो सकता है और डिफरेंट होगा ही होगा, नो डाउटेडली। यहाँ पे जैसे ये 892 है, ये फर्स्ट राउंड में। अब मैं आपको दिखाता हूँ सेकंड राउंड में। सेकंड राउंड का जैसे अभी हम लोग ओपन करते हैं तो देखो ये कितना बढ़ जाता है और क्या कैसे डिफरेंस है। तो यहाँ पे सेलेक्ट राउंड नंबर में हम लोग राउंड टू सेलेक्ट करेंगे और इसको सबमिट कर देंगे। जैसे ही अभी सबमिट करते हैं हम लोग यहाँ पे देख लो जो opening rank and closing rank है I H M Bengaluru का, जैसे हम लोग यहाँ पे फर्स्ट में देख रहे हैं, तो जो अभी हम लोग स्टार्ट किए थे उसमें 800 समथिंग था। अब यहाँ पे देख लो ये जो ओपन रैंक है वो हो गया है 89 और जो इसकी क्लोजिंग रैंक है वो 1269 चली गई है। मतलब कि सेकेंड राउंड में जो आपका रैंकिंग होता है, जो क्लोजिंग रैंक होता है वो बढ़ जाता है। अब इसी तरीके से राउंड थ्री में आपको मैं लेके चलता हूँ। तो यहाँ सेलेक्ट राउंड नंबर में हम लोग राउंड थ्री सेलेक्ट करते हैं और इसको सबमिट कर देते हैं। जैसे ही आप सबमिट करोगे इसमें यहाँ तो सेम है, लेकिन आप बाकी सारे जो भी आई एच एम्स का देखोगे ना नीचे, तो कई सारे I H M का इसमें थर्ड राउंड में जो जो होता है वो क्लोजिंग रैंक में काफ़ी सारा डिफरेंस आ जाता है। जैसे नौ हज़ार दस हज़ार से ऊपर रैंक वाले जो भी कॉलेजेस हैं उन सभी में आप देख लोगे बहुत ज़्यादा का भी डिफरेंस होता है। इसमें ऑन एन एवरेज आप मान के चलोगे तो 100, 200, 500, हज़ार, डेढ़ हज़ार तक का भी डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। अगर जैसे यहाँ पे आ, कोई कॉलेज वन थाउजेंड रैंक में क्लो, क्लोज हुआ है, क्लोजिंग रैंक उसकी वन थाउजेंड है, तो वो ट्वेंटी ट्वेंटी टू में हो सकता है कि वो 900 में ही क्लोज हो जाए या फिर वो 1200 रैंक तक चला जाए, 1300 रैंक तक चला जाए, ऐसा हो सकता है। सो आप सेम इसी प्रोसेस से बाकी सारे I H M का भी देख सकते हो। आपको जिस भी I H M का ओपन रैंक क्लोज रैंक देखना है वो सब कुछ आप सेम इसी प्रोसेस के ज़रिए देख सकते हो। बाकी आगे चॉइस फिलिंग के टाइम पे कितना रैंक का डिफरेंस रख के आपको चलना है वो सब कुछ आगे मैं जब चॉइस फिलिंग वाला वीडियो बनाऊंगा N C H M counselling 2022 के लिए, तो उसमें मैं डिटेल तरीके से आपको बताता रहूँगा कि कैसे आपको चॉइस फिल करना है, क्या कैसे आपका प्रोसेस रहने वाला है, आप किस तरीके से चॉइस फिलिंग करोगे तो आपको आपका डिज़ायर कॉलेज कैसे मिल सकता है, वो सब कुछ आगे जो भी स्ट्रेटजी होती है, जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स है वो सब आगे मैं आपको देते रहूँगा। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो N C H M counselling and hotel management से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए hotel management helper YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाले सारे इंपॉर्टेंट वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। आज के वीडियो में बस इतना ही। होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम शेयर करें अपने सभी स्टूडेंट्स के पास, जिनसे उनकी भी हेल्प हो सके, उनको भी पता लग जाए कि ये रैंक वर्सेस कॉलेज वाले वीडियो से उनको एक आइडिया ज़रूर लग जाएगा कि कैसे वो अपने काउंसलिंग में परफॉर्म करें।
अब इस रैंक वर्सेस कॉलेज के लिस्ट में अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया हो या कहीं भी आ, कुछ और जानना हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। हमें INSTAGRAM पे फॉलो करें, हमें INSTAGRAM पे मैसेज करके भी आप बताएं, हम कोशिश करेंगे कि उसको आ, आपका जो कन्फ्यूज़न उसको क्लियर करें या फिर उसके ऊपर एक सेपरेट सा वीडियो बना दें। और अगर आप किसी और टॉपिक पे भी वीडियो चाहते हो तो वो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, मैक्सिमम शेयर करें उन सभी स्टूडेंट्स के पास जिनको अभी
इस RANK Vs COLLEGE की ज़रूरत है, उन सभी के पास ज़रूर से ज़रूर इस वीडियो को शेयर करें। अगर अभी तक आपने HotelManagement Helper YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एनसीएचएम काउंसलिंग से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए Hotel Management Helper YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाले सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।